Jio Sim ko BSNL kaise banaye, इस video को पूरा देखिए, आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी, सही जानकारी आपको मिलेगी ताकि आपके साथ कोई भी फ्रॉड ना हो। Jio Sim ko BSNL Me Port करने के लिए सबसे पहले मैसेज बॉक्स यहाँ पे क्लिक करना है। एसएमएस बॉक्स पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको एक मैसेज भेजना है। तो मैसेज भेजने के लिए सिंपल आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जहाँ से भी आप मैसेज भेजते हैं वहाँ पे आपको क्लिक करना है। तो फिर आपके सामने इस तरह पेज आएगा। तो जिस नंबर पर मैसेज भेजना है सबसे पहले वो नंबर यहाँ पे लिखना है। तो वो नंबर है वन नाइन ज़ीरो ज़ीरो। ये नंबर लिखने के बाद नीचे राइट का आइकॉन है, यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो नीचे मैसेज लिखने का ऑप्शन आएगा। अब आपको नीचे टेक्स्ट ये लिखना है, P O R T port लिखना है। कैपिटल लेटर में, स्मॉल लेटर में एक भी लेटर आपको नहीं लिखना है। सारे लेटर जैसे कि पी ओ आर टी, ये चारों अक्षर कैपिटल लेटर में लिखना है। पोर्ट लिखने के बाद आपको स्पेस देना है। उसके बाद आपका मोबाइल नंबर डालना है, जिस मोबाइल नंबर को आप पोर्ट करना चाहते हैं। मान लीजिए जियो सिम है तो आपका जियो सिम का नंबर डालना है और आपके जियो सिम के नंबर से ही आपको सेंड करना है। अगर आप किसी दूसरे नंबर से सेंड करेंगे तो आपका पोर्ट सक्सेस नहीं होगा। तो जैसे आप इस नंबर पर वन नाइन ज़ीरो ज़ीरो पर पोर्ट लिखकर अपना मोबाइल नंबर डाल के जैसे आप सेंड करेंगे, मैसेज करेंगे, तो तुरंत एक मैसेज आएगा और उस मैसेज में आपका नंबर रहेगा, उसके नीचे एक कोड रहेगा और उसके नीचे उसका डेट रहेगा, एक्सपायरी डेट का। अगर आप इतने दिन के अंदर पोर्ट करते हैं तो आपका पोर्ट हो जाएगा, नहीं तो ये जो कोड है वो एक्सपायर हो जाएगा और वो कोड जैसे एक्सपायर हो जाएगा फिर आप पोर्ट नहीं कर पाएंगे। अब आपको करना क्या है, इस मैसेज को आपको ले जाना है और आपका एक अल्टरनेट नंबर होना चाहिए जहां पर आपका एक मैसेज आएगा, ओटीपी आएगा। तो आपको ये मैसेज लेके जाना है जिसके अंदर ये कोड है और आपको एक नया नंबर लेके जाना है जहां पर एक ओटीपी आएगा, तो उसको आपको वेरीफाई करना है। किसके पास लेके जाना है, किसी रिटेलर के पास जो भी नया सिम बेचता है या फिर पोर्टिंग करता है उसके पास आपको जाना है। अगर उसके पास बीएसएनएल पोर्ट करने का ऑप्शन नहीं है तो आप सबसे बेहतरीन ऑप्शन है कि आपको बीएसएनएल स्टोर में जाना है, क्योंकि हर शहर में आपको बीएसएनएल स्टोर ज़रूर मिल जाएगा। और साथ में आपके पास एक आईडी प्रूफ होना चाहिए, तो सबसे बेहतर है आधार कार्ड। आधार कार्ड अगर आपके पास है तो बहुत ही आसानी से किसी भी सिम को आप बीएसएनएल कर सकते हैं। बीएसएनएल स्टोर में जाकर आपको बताना है कि मेरा ये जियो सिम है, ये नंबर है, तो इस नंबर को मुझे बीएसएनएल करना है। फिर बीएसएनएल स्टोर वाले लोग कहेंगे कि आपको एक मैसेज भेजना है, तो आपको बताना है कि मैंने पहले ही मैसेज भेजा था, उसका जो कोड है वो आप देख सकते हैं ये है। तो वो लोग आपका पोर्टिंग कोड लेंगे, एक नंबर लेंगे जहाँ पर एक ओटीपी आएगा और उस ओटीपी को डाल के आपको वेरीफाई करना है। उसके बाद वो लोग आपका एक फ़ोटो लेंगे, फ़ोटो लेने के बाद आपका आईडी लेंगे, आधार कार्ड आपको देना है तो आधार कार्ड का वो लोग फ़ोटो लेंगे। उसके बाद फ़ोटो लेने के बाद आपको बीएसएनएल का एक सिम कार्ड देगा और आपका जो जियो नंबर है वो तीन दिन के अंदर अंदर बंद हो जाएंगे। उसके बाद आपका जो ये बीएसएनएल नंबर है वो चालू हो जाएगा। बात करते हैं चार्ज की, तो किसी किसी स्टोर में सौ रुपया लेता है तो किसी किसी स्टोर में डेढ़ सौ रुपया लेगा और इसी सौ रुपये से आपको एक महीने का फ्री रिचार्ज मिलेगा, जैसे कि अट्ठाईस दिन तक अनलिमिटेड वॉइस कॉल और डेली डेढ़ जी बी करके इंटरनेट डेटा मिलेगा। तो इस तरीके से Jio Sim ko port करते हैं बी एस एन एल।
में। अगर किसी भी तरह का प्रॉब्लम आए तो नीचे comment कीजिए, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई करूंगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें।